हलो आलगो मेरा नाम आदिते दोस्तो आज में आप लोगो बात आने वला हूं करनाडा यानि की संडल हुट्ट के एक नए मूवी के बारे में जिसका नाम है बेधा तो यह movie मैंने हिंदी में देखा तो पहले बताऊंगा movie कैसा है आप लोगो देखना चाहिए के नहीं देखना चाहिए उसके पात बोलूँगा आप लोग कहां जाके यह movie हिंदी में देख सकते हो तो अगर चैनल में नहीं है तो प्लीज सब्सक्रेइब कर देना और फ्लीज वीडियो के लाइक कर देना दोस्तों फ्लीज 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 तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बेधा यह 2022 का कानड़ा लैंगवेज का एक एक एक्सेन रिवेंच ड्रामा फ्ली में लेकिन इसका दिखाने का तरीका कुछ अलग है, कुछ नया दिखाता है आप लोगों को, बेधा, उसके बेटी, पुलिस बाला हर करेक्टर को बहुत अच्छी तरीका से लिखा गया है, तो मुवी का स्क्रीन प्ले आप लोगों एक टाइम के लिए भी बोर्ड नहीं करेगा, इसका जो एक्षेन सिक्वेंस है, जबरदस्त से भी जबरदस्त है, और मुवी का कहानी, 1960 से 80 साल के बीज में चलता है, और दोस्तों ये मुवी देखने के बाद मुझे ये लगा कि सेंडल उट सिनेमा बहुत आगे निकल चुका है, क्योंकि ये मुवी आपका दिल दहला इसका हर एक सीन इतना जबरदस्त है कि पूछो मत, एक बड़ अगर मुवी शुरू हो जाए, उसके बाद आप चेर से नहीं उठोगे, और इसके एक्षेन बहला जो बीजेम है, सिर्फ एक्षेन ही क्योंकि पूरे मुवी का जो बीजेम है, पुरा वावाल है, और उसके सा बीजेम है 7.3 out of 10 और गुल में 94 पसंद लोगों ने पसंद भी किया है, तो सुमिक अगर मैं एक सद में रिप्यू करूँ, तो अगर आप एक्षेन रिवेंज मुवी देखना पसंद करते हो, हलाकि यह जो रिवेंज है, कुछ अलग तरीका है इसका, जो मैं आप लोग को नहीं बाता सकता, मुवी का अंतर आप लोगों देखने मिल जाएगा, तो मुवी को आप लोग मिस मत करना, बहुत ही अच्छी खासी मुवी है, पैसा वसूल मुवी है, दोस्तों मुवी मैंने HQ हिंदीरा में देखा, अगर आप लोग मुवी को देखना चाते हो, उसके लि झाले को देखने को देखने को अमुवी है